Hello everyone, मैं हूँ किरिन शापरी और ये है आप लोगों के लिए April 2022 की Love Tarot Reading तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चानल को नहीं सबस्क्राइब किया तो प्लीज लाइक, शिर और सबस्क्राइब करें इसके साथ-साथ अगर आप Daily Tarot Reading में इंट्रेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पीच भी विजिट कर सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और दूसरी बात इस रिडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं Sun, साइन, Moon, साइन, Ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशिया होती हैं उसके according भी आप इस रिडिंग को देख सकते हैं और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूंगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या पिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रिडिंग को देखते आ रहे हैं सुनते आ रहे हैं आप उसी साइन के हिस्साप से इस रीडिंग को देखें. तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2022 की Love Tarot Reading. तो चलिए किनसेरियन्स, आप लोगों के लिए देखें कि April 2022 में आपकी Love Life कैसी रहेगी? तो मैं परसे हां पे तीन सेट अफ कार्ट्स हैं. फर्स सेट में हम आपकी Energies देखेंगे, सेकिन सेट में आपके पार्ट्नर की Energies देखेंगे और थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली April मन्त में क्या हो रहा है? तो आप से शुरू करते हैं किनसेरियन्स और आपके लिए यहां पे सबसे पहला कार्ट मुझे दिख रहा है Five of Souls और Five of Souls का कार्ट टारों में कहीं Unfair Energies की बात करता है किसी लेविल पे किसी तरीके के Injustice की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही कुछ टाइम से या फिर April स्टार्टिंग में आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं और दिखिए जनरल रीडिंग है तो यहां पे Unfair Energies सब के लिए डिफर कर सकती है कुछ願い के लिए हो सकता है कि भी आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर इस relationship के लिए आपके लिए इतने फेर नहीं रहे जो आप करते हैं वह आपको इस relationship से या फिर आपके partner से नहीं मिल रहा था है और कुछ сейчас के लिए हो सकता है कि खुद से ही लग रहा है एक इंसीरियंस कि आपने अपना 100% अपने पार्टनर को या फिर इस रिलेशनशिप को नहीं दिया कहीं आप ही इतने फियर इस रिलेशनशिप के लिए नहीं रहे अगें दिखे जो आपके पार्टनर डिसर्फ करते थे वो आप उनको नहीं दे पाए और इसलिए एक unfair energies आप महसूस कर रहे हैं तो देखिए यह जनरल रीडिंग है यहाँ पे सब के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर कर सकता है लेकिन जादा मुझे दिख रहा है कि आपको ऐसे लग रहा है कि again जो आप deserve करते हैं वो आपको नहीं मिल रहा है और deeper level के लिए trials of love lessons का card कहता है कि आप जो भी issues हैं जो भी मसले हैं उनको एक learning लेकर उनसे एक lesson लेकर आगे बढ़ना चाहा रहे हैं यानि कि मैं कह सकते हूँ कि positive तरीके से चीजों को लेना चाहा रहे हैं या फिर ले रहे हैं और देखे इसके बावजूत की कुछ unfair energies हैं आप फिर भी एक chance एक risk लेना चाहा रहे हैं बहुत सारी चीजों को लेकर आप sure नहीं है फिर भी एक मैं again कहूंगी gamble आप खेलना चाहा रहे हैं इस relationship में आगे बढ़के और हो सकता है कि आप अपने partner को या इस relationship को एक और chance देना चाहा रहे हैं और इसी लिए देखे या फिर otherwise भी बहुत giving energies आपके लिए रहती हुई देख रहे हैं या मैं कहा है सकती हूं कि आपकी तरफ से एक give and take है लेकिन इस giving take में इतना balance नहीं मुझे देख रहा है आप दोनों में से कोई एक जादा दे रहे हैं और दूसरा चन्द जादा ले रहे हैं और मैंने हमेशा कहा है कि जब भी भी in giving and receiving वाली energies में disbalance आता है तब ही हमारे relationship में issues और मसले भी आते हैं तो इस चीज़ को आप जरूर चेक करके correct करें और कुछ concerns के लिए भी हो सकता है कि आप एक balance रखना चाहा रहे हैं लेकिन देखें यहाँ पर the star reverse and old footage eject के card कहते हैं कि एक negative frame of mind रह सकता है जहाँ पर आप चीज़ों को लेकर उमीद खोते हुए दिख रहे हैं जहाँ पर आप किसी level पर किसी तरीके से directionless भी होते हुए दिख रहे हैं आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या direction लें आप कैसे चीज़ों को deal करें और अगेन इसी वज़े से otherwise भी जो भी चीज़े आपको serve नहीं कर रही है पुरानी कुछ भी चीज़े अगेन आपको तकलीव दे रही है उनको आप अपनी life से निकालना चाहते हैं उनको आप अपनी life से delete करना चाहते हैं और देखे मैं फिर से कहूंगी ये general leading है तो सब concerns के different पुरानी चीज़े हो सकती है जिनको आप eject कर रहे है या फिर अपनी life से delete कर रहे है कुछ के incidents के लिए कोई आदत, कोई belief system कोई behavior हो सकता है कुछ के लिए किसी level पर ये relationship हो सकता है या फिर से मैं कहूंगी कोई भी पुरानी चीज़ हो सकती है जिसको आप अपनी life से निकालना चाह रहे है और दिखे तरह star का card कहता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि भाई जितना appreciation या पर जितना recognition आपको मिलना चाहिए उतना भी आपको नहीं मिल रहा है और अब देखते हैं के आपके partner की के energies है तो आपके partner के लिए देखे आपे सबसे पहले cards है Blessing in Disguise and Three of Pentacles Reverse और देखे Three of Pentacles का card यहाँ पर दू-तीन चीज़ें कहता है और जैसे कि मैंने आपको अभी बताया यह general reading होती है तो थोड़ा-थोड़ा सब के लिए differ कर सकता है कुछ concerns के partner के लिए हो सकता है कि अपनी professional life पे concerns आपके partner बहुत ज़ादा focus कर रहे है और उसी से ही related या फिर otherwise भी वो काफी लोगों से मिल रहे हैं काफी लोगों से interact कर रहे हैं वो socialize कर रहे हैं या फिर इस relationship को ही लेके अपने close one या जो भी लोग उनकी life में हैं उनसे discussions रह रहा है और कुछ concerns के partner में सब की बात नहीं कर रहे हूँ फिर से कहूंगी कुछ concerns के partner के लिए हाँ पे third party भी रह सकती है और ये third party भी सब के लिए differ करेगी कुछ concerns के partner के लिए हो सकता है कि आपके अलावा वो किसी और की तरफ attract हो रहे हैं वो किसी और में interest ले रहे हैं और कुछ concerns के partner के लिए हो सकता है कि उनको लग रहा है concerns आप उनके अलावा किसी और में interest ले रहे हैं किसी और से जादा बातचीत कर रहे हैं और कुछ के लिए देखे कोई loved one, कोई family member आपकी तरफ से concerns या आपके partner की तरफ से हो सकता है जिनकी involvement रहे रही है और देखिए जो भी issues surface level पे हो रहे हैं कहीं deeper level के लिए आपके partner हर चीज को एक blessing ही लेते वे चल रहे हैं अगें देखिए कुछ problems भी हैं तो उनको लग रहा है रहतावा देख रहा है और देखिए जो भी issues, जो भी मसले रहें यहाँ पे lovers and love potential के cards कहते हैं, बहुत एक strong bond बहुत एक strong connection बहुत एक past life connection वो आपके साथ महसूस करते हैं और शायद इसी लिए देखिए love potential का card कहता है, कि उनको ऐसा लगता है, मन ही मन की थोड़ा सा भी वो इस relationship को nurture करेंगे, nourish करेंगे तो यह relationship वो प्यार, महबत उनकी life मिला सकता है, जो उन्होंने हमेशा चाहा है, और वो इस relationship पे work भी करना चाहा रहे हैं, इस relationship को again मैं कहाऊंगी nourish और nurture भी करना चाहा रहे हैं, लेकिन देखिए end of April के लिए hangman and lip service के cards कहते हैं कि किसी चीज को लेकर, किसी level पे stuck महसूस कर रहे हैं और देखिए, अपनी तरफ से काफी adjustments, काफी compromises भी वो करते हुए दिख रहे हैं लेकिन lip service का card कहता है कि जितना वो कह रहे हैं, उतना कर नहीं रहे हैं, या फिर देखिए, ऐसी ही feeling आपके partner को आपकी तरफ से हो सकती है कि आप जितना कह रहे हैं, cancidians उतना कर नहीं रहे हैं जादा आपके partner के लिए दिख रहे हैं और कहीं hangman का card भी जाता है कि चीजों को देखने का deal करने का अपना नजरिया तो बदल रहे हैं, लेकिन फिर से देखिए, जितना कह रहे हैं, उतना करते हुए नहीं दिख रहे हैं और अब देखते हैं कि cancidians की एप्रिल मंत में क्या हो रहा है तो एप्रिल मंत के लिए देखिए, सबसे बहले cards हैं, Ace of Wands and Party of Wands और देखिए, Ace of Wands का card नई beginning की बात करता है progress, growth की बात करता है action initiatives भी लेने की बात करता है, तो कुछ ऐसा ही इस relationship में भी होता हुआ दिख रहा है, again या तो किसी level पे किसी तरीके से और उनके partner के लिए हो सकता है कि जो भी पुरानी चीजें हैं उनको end करके, एक fresh beginning आप दोनों एक साथ करना चाहा रहे हैं, इस relationship को next level पर लेकर जाना चाहा रहे हैं, और कुछ के considerations और उनके partner के लिए हो सकता है कि आप लोग इस relationship को किसी level पे end करके अकेले ही आगे बढ़ना चाहा रहे हैं, और दिखिए जो भी हो कहीं deeper level के लिए party of one का card कहता है कि again आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग रहा है कि भई अपनी खुशी, अपनी happiness के लिए, दूसरे जन पे बहुत जादा depend नहीं हो करना है, कहीं खुद से भी चीजों को enjoy करना आना चाहिए, कहीं खुद से भी, you know, again मज़ा मस्ती करनी चाहिए अपनी company enjoy करनी चाहिए, तो इस पे थोड़ा सा focus रहता हुआ दिख रहा है और दिखिए deeper level के लिए casual dating and mind possessiveness के cards कहते हैं कि चीजों को आप लोग बहुत casual रख रहे हैं, एक possessive energies हैं, कहीं एक किसी level पे jealousy भी रहते हुए दिख रही है, एक दूसरे को आप चाहते हुए दिख रहे हैं, एक दूसरे के साथ रहते हुए या साथ निभाते हुए दिख रहे हैं, लेकिन surface level के लिए Queen of Swords and King of Swords के cards कहते हैं, कि बहुत ही logically आप लोग चीजों को deal कर रहे हैं, बहुत upfront हो रहे हैं, एक detachment सा भी mid April के बाद, या फिर April मन्त में रहता हुआ दिख रहा है, जहांपे देखिए एक blunt communication हो सकता है, straight forward conversations हो सकती हैं, और देखिए, अखेले अखेले again मैं कहूंगी, चीजों को आप लोग enjoy करते हुए, या पिर deal करते हुए देख रहे हैं, तो ये था Cancerians आप लोगों के लिए April 2022 की Love Tarot Reading, और देखिए जो भी हमने April मन्त में देखा, वो आपकी energies के basis पे है, अगर आपको लगता है कि April मन्त में ऐसा आप इस relationship के लिए नहीं चाहते हैं, तो अपनी energies में changes लाके किसी level पे, आप थोड़े से April मन्त के energies में भी changes ला सकते हैं, और अगर Concerns आपको ये reading पसंद आई है, आपके साथ resonate करी है, आपको, आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस channel को like, share और subscribe ज़रूर करें, और दीके दूसरी बात मैं आपको यही कहूंगी, कि इस reading को आप literally ना लें, इस reading से आप guidance लेके, कैसे अपने relationship को आप better कर सकते हैं, आप उस पे जादा focus करें,